नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आप सबका इस यूट्यूब चैनल DIGITECH GYAN में। तो दोस्तों, जैसे ही नया साल शुरू हुआ है, अलग-अलग डिपार्टमेंट्स में, अलग-अलग सेक्टर्स में, अलग-अलग ऑफिसर्स में काफ़ी सारी जॉब्स निकल रही हैं। तो फ्रेंड, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि किस ऑफिस में technical assistant और computer assistant की पोस्टें निकली है और आप उनमें कैसे अप्लाई कर सकते हैं, क्या-क्या क्वालिफिकेशन है, क्या-क्या योग्यताएं रहेंगी उनकी, क्या-क्या एज लिमिट है और उनकी सैलरी क्या होगी। आज की इस वीडियो में सब कुछ आपको बताने वाला हूं। तो जो लोग चैनल में पहली बार आए हैं वो मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, जिससे कि किसी भी रिक्रूटमेंट संबंधी कोई भी नई जानकारी आती है वो आप तक पहले पहुंच सके। तो चलिए दोस्तों, आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो फ्रेंड, जैसा कि आप इस नोटिफिकेशन में देख सकते हैं, यहाँ पर दो पोस्टें निकाली गई हैं, technical assistant और computer assistant की। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर सबसे पहले बात करते हैं हम technical assistant की। तो technical assistant में टेन पोस्टें निकाली गई हैं, जिनमें से जनरल्स की तीन है, जनरल ई वी एस जो फीमेल्स है उनके लिए बैकलॉग में वन है, S C M B one है, S C R and O one है, बी सी में वन कैटेगरी की है, इस तरह हैंडीकैप मेल में वन है और अलग-अलग कैटेगरी की यहाँ पर पोस्टें जो है वो डिवाइड की गई हैं। तो अगर यहाँ पर मैं सैलरी की बात करूँ तो यहाँ पर जो आपको सैलरी मिलने वाली है वो seventy thousand five hundred per month मिलने वाली है। तो अगर इसमें क्वालिफिकेशन की बात करते हैं तो क्वालिफिकेशन में diploma degree in civil engineering किसी भी रिकॉग्नाइज यूनिवर्सिटी से होना चाहिए और कंप्यूटर स्किल में एसेंशियल होना चाहिए, वर्ड, एक्सेल, डाटाबेस फंक्शन आने चाहिए। तो इनमें से जो एक्सपीरियंस मांगा गया है, इनमें से थ्री ईयर का एक्सपीरियंस मिनिमम मांगा गया है। और जैसा कि ये जो जॉब्स हैं वो पंजाब में, तो इसके लिए जो पंजाबी लैंग्वेज है वो लाजमी होनी चाहिए टेंथ क्लास तक। तो नेक्स्ट फ्रेंड्स, बात करते हैं हम computer assistant के बारे में। तो यहाँ पर computer assistant की दो पोस्टें निकाली गई हैं और इनकी पर मंथ जो सैलरी रहेगी वो ट्वेल्व थाउजेंड रहेगी। इसके लिए जो क्वालिफिकेशन है वो B C A, B Tech, M C A और इसके इक्विवेलेंट कोई भी कंप्यूटर की जो डिग्री होगी वो यहाँ पर ज़रूरी है। तो इसमें जो और परफेक्शनिस्ट चाहिए उसमें एम एस ऑफिस आना चाहिए, मिनिमम दो ईयर का एक्सपीरियंस होना चाहिए उनको। तो इसी तरह ये भी पंजाब में पोस्टें हैं क्योंकि तो इसलिए यहाँ पर पंजाबी लैंग्वेज होनी ज़रूरी है, जो आपने टेंथ तक पढ़ी है और नहीं पढ़ी है तो आपको पंजाबी पास का सर्टिफिकेट होना बहुत ज़रूरी है। तो फ्रेंड्स, नेक्स्ट हम बात करते हैं कि यहाँ पर सिलेक्शन क्राइटेरिया क्या होगा इन दोनों पोस्टों के लिए, computer assistant के लिए। तो computer assistant के, के लिए एकेडमिक क्वालिफिकेशन जैसे हमने पहले ही बात की है, B C A, M C A या इक्विवेलेंट होनी चाहिए। तो इनमें मैक्सिमम मार्क्स जो है वो सेवेंटी परसेंट मार्क्स होने चाहिए। हायर क्वालिफिकेशन के जो मार्क्स हैं Civil Eng में वहाँ वह फाइव मार्क्स मैक्सिमम मिल जाएंगे। टोटल जो आपका वर्क एक्सपीरियंस होगा उसमें आपको फाइव मार्क्स मिलने वाले हैं। अगर कंप्यूटर प्रोफिशिएंसी, टेस्ट या डाटा एंट्री स्किल जो भी है आपकी उसमें आप क्लियर हो जाते हैं तो वहाँ पर टेन मार्क्स मिलेंगे आपसो आपको। तो जो भी जजमेंट होगी कैंडिडेट की तो उसमें आपको टेन मार्क्स मिलने वाले हैं। ये सभी सिलेक्शन क्राइटेरिया है कि क्या।
तो फ्रेंड्स, ये computer assistant की पोस्ट के लिए जो भी सिलेक्शन क्राइटेरिया है मैंने आपको बताया है कि इसमें जो भी है आ, कितने मार्क्स होंगे, तो उस जो हंड्रेड मार्क्स हैं उनमें कैसे कैसे ये मार्क्स मिलेंगे आप। तो फ्रेंड्स, नेक्स्ट हम बात करते हैं कि जो technical assistant के लिए सिलेक्शन क्राइटेरिया है वो कैसा होगा। तो यहाँ पर भी आपको डिप्लोमा डिग्री सिविल इंजीनियरिंग में सेवेंटी मार्क्स मिलने वाले हैं। हायर एजुकेशन है आपकी कोई तो वहाँ पर टेन मार्क्स मिलेंगे। टोटल आपका जो वर्क एक्सपीरियंस होगा उसमें आपको टेन मार्क्स मिलेंगे और लास्ट में जो जजमेंट होगी उस कैंडिडेट की तो उसमें आपको टेन मार्क्स मिलने वाले हैं। तो ऐसा होगा आपका जो सिलेक्शन क्राइटेरिया है इसमें। तो इस तरह आप अपनी जो भी क्वालिफिकेशन है उसके लिए महात्मा गांधी नरेगा के लिए अप्लाई कर सकते हैं या आपका सिलेक्शन हो जाएगा। तो फ्रेंड्स, ये पोस्टें जो office deputy commissioner cum district programme coordinator MGNREGA Tarn Taran में निकली हैं। तो फ्रेंड्स, इन पोस्ट के अप्लाई करने के लिए और अधिक जानकारी के लिए आप इनकी जो वेबसाइट है तरन तारण, तो जो इनकी वेबसाइट है वो है triple W Tarn Taran dot N I C dot in. तो आप वहाँ पर जाकर विजिट कर सकते हैं और सारी जानकारी ले सकते हैं कि कैसे अप्लाई करना है और कब तक अप्लाई करना है। तो मिलते हैं दोस्तों हमारी किसी नेक्स्ट वीडियो में जिसमें मैं आपको रिक्रूटमेंट संबंधी और भी जानकारी देता रहूँगा। तो तब तक के लिए दोस्तों जय हिंद।